Use of to be, to do, to have, इन सभी के कंप्लीट यूज आज की वीडियो में जानेंगे, जो कि टू बी का मतलब is am are was were, to do का मतलब do does did, to have means have has had. ये होता है इसका यूज कैसे यूज किया जाता है, कहाँ कहाँ पर यूज करते हैं, सारी चीजें हम लोग समझते हैं। तो गाइस सबसे पहले जो हम लोग समझेंगे टू बी को समझेंगे और टू बी में सबसे पहले इज एम आर को समझेंगे। इसका यूज कई अलग-अलग तरीकों से किया जाता है, एक एक करके हम लोग सभी तरीके के सेंटेंसेस को देखते हैं। तो सबसे पहले एग्जांपल है he is a nice man, it means वह एक अच्छा आदमी है। गाइस आप इज एम आर के बाद कोई भी आप कॉम्प्लीमेंट का यूज करते हैं, ये बताता है state of being. State of being से मतलब है कि स्थिति या अवस्था बताता है या फिर किसी सब्जेक्ट का क्वालिटी बताएगा। अब देखिए यहाँ पर he is a nice man, he के बारे में क्या बता रहा है, वो एक अच्छा आदमी है, क्वालिटी बता रहा है, इस पर समझ सकते हैं। इसी प्रकार से I am a student, मैं एक छात्र हूँ। यहाँ पर आप क्या किए, मैं का एक क्वालिटी बताए कि वो क्या एक छात्र है, या फिर आप ऐसे समझ सकते हैं कि उसका एक प्रोफेशन बता दिया, ऐसे भी आप समझ सकते हैं। या फिर आप समझ सकते हैं ही इज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर है। गाइस सीधी सी बात समझिए, जब आपका इस एम आर के बाद कोई नाउन आता है तो फिर आप समझ लीजिए कि वो आपका एक कॉम्प्लीमेंट है और वो आपके जो सब्जेक्ट होंगे सेंटेंस में उसका विशेषता बताएगा, इसलिए यहाँ पर आएगा वो। देखिए he is a doctor, doctor क्या बता रहा है कि ही जो है वो एक डॉक्टर है और ही के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। ऐसे आप समझ सकते हैं जो एडिशनल इंफॉर्मेशन दे वो आपका कॉम्प्लीमेंट कहलाता है। इसी प्रकार से आगे है वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। अगर इस एम आर के बाद अगर वर्ब का फोर्थ फॉर्म आ जाए, इट मीन्स वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में आईएनसी लग जाए, तो वो सेंटेंस आपको बताएगा कि प्रेजेंट टाइम में कोई काम कंटिन्यू है, वो चल रहा है। जैसे हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं तो प्रेजेंट में काम हो रहा है, तुम मुझसे बात कर रहे हो तो बात करने का काम कंटिन्यू है, ये चल रहा है, इस पर से आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आप समझिए जैसे कि Priya is going to school, Priya school जा रही है। अब बात रही है कि कंफ्यूजन ये भी हो सकता है कि इस एम आर में से कौन से सब्जेक्ट के साथ किसका यूज करे। गाइस अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है जैसे कि he she it I, he she it singular noun और प्रोनाउन है तो वो आपका इज रेफर करेगा, और अगर आपका आई सब्जेक्ट है तो वो आप एम लगाएंगे, और अगर आपका वी यू दे और प्लूरल नाउन और प्रोनाउन रहे तो फिर उसके लिए आप आर का यूज करें। इस बातों को ध्यान में रखेंगे, बाकी चीजें बहुत ही इजी हो जाएगी। आगे सेंटेंस है शी इज कुकिंग फूड, वो खाना पका रही है। अब ये काम जो है ये आपका प्रेजेंट टाइम में जारी है, इसलिए यहाँ पर आपका इस एम आर के बाद आपका वो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ रहा है, उसके बाद एक ऑब्जेक्ट आ रहा है। इसी बात से Aman is taught English, Aman को अंग्रेजी पढ़ाया जाता है। अब देखिए अगर इस एम आर के बाद अगर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो ये बताता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का पैसिव को बताता है कि कोई काम किसी के द्वारा किया जाता है। देखिए अमन को अंग्रेजी पढ़ाया जाता है तो कोई पढ़ाने वाला कोई होगा, लेकिन ये मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन अंग्रेजी अमन को पढ़ाया जाता है ऐसी बातें कही गई है। इसी प्रकार से they are selected in the team, वे लोग टीम में चुने जाते हैं, इस प्रकार समझ सकते हैं। और इस एम आर के बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाएगा। Mangoes are plucked by Rahul, आम राहुल के द्वारा तोड़ा जाता है। समझिएगा जो भी एक्शन आपका होगा वो आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म में होगा। अगर जो एक्शन कर रहा है उसे आप बाय के साथ लिखेंगे, और जो एक्शन होगा जैसे आम तोड़ेगा तो आम आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। अब ये क्या है, टीम में चुनेगा, किसको चुनेगा, वे लोग चुने जाएँगे तो वे लोग आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। अमन को अंग्रेजी पढ़ाया जाता है तो पढ़ाया जाता है किसको पढ़ाया जाता है, अमन को, तो अमन यहाँ पर आप लिख देंगे। इस प्रकार से आप चीजों को समझेंगे। आगे he is being beaten by his brother, उसे उसके भाई के द्वारा पीटा जा रहा है। अगर इस एम आर के बाद चीजों को देखिएगा, अगर इस एम आर के बाद अगर आपका बीइंग लग जाए तो और उसके बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म लग जाए, और आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि अदर वर्ड है। अगर ये आता है ये बताता है कि कोई काम प्रेजेंट टाइम में किसी के द्वारा किया जा रहा है इस पर से, जैसे उसे उसके भाई के द्वारा पीटा जा रहा है, तो कोई काम प्रेजेंट टाइम में किसी के द्वारा किया जा रहा है, किसके द्वारा किया जा रहा है, उसके भाई के द्वारा, तो के द्वारा के लिए आप भाई लिखेंगे, उसके भाई his brother. The road is being constructed, सड़क बनाया जा रहा है, कोई काम किसी के द्वारा किया जा रहा है। अगर मेंशन किया गया है कि किसके द्वारा किया जा रहा है तो बाय के साथ लगाइए, अदरवाइज आप उसे अवॉइड कीजिए। हो जाएगा सड़क बनाया जा रहा है, the road is being constructed, या फिर आप बिल्ट भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार से the street is being decorated by us, गली हम लोगों के द्वारा सजाई जा रही है। अब ये कोई काम किसी के द्वारा प्रेजेंट टाइम में किया जा रहा है, इस पर से आप समझ सकते हैं। तो बहुत सारे इजी आप सेंटेंस बना सकते हैं इसी प्रकार से। आगे इसी प्रकार से गाइस आपका टू बी जो कि आप was were का यूज करते हैं बहुत ही इजी वे में। एग्जांपल देखिए, ही वाज एट स्कूल, वो स्कूल में था। इसी बात से शी वाज अ डॉक्टर, वो एक डॉक्टर थी। इस बात से दे वर अ प्लेयर, वे लोग एक खिलाड़ी थे।
ये बताता है कि पास्ट में स्टेट ऑफ बीइंग बताता है, स्थिति या अवस्था पास्ट की बताता है, या फिर इससे आप प्रोफेशन बता सकते हैं। कोई भी स्थिति या अवस्था बताने के लिए आप इस was were के बाद आपका कोई एक कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। इस मान के जगह पर was were use करेंगे तो पर्सन के जगह पर वो पास्ट बता देगा, बात सिंपल है। इसी बात से Rahul was talking to me, Rahul मुझसे बात कर रहा था। She was cooking food, वो खाना पका रही थी। और दे were playing cricket, वे लोग क्रिकेट खेल रहे थे। अब ये क्या बता रहे, आपको बता रहे कि पास्ट टाइम में, पास्ट टाइम में बीते कल में काम जो था वो कंटिन्यू था, चल रहा था, काम पीरियड में चल रहा था। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि आपका वो वर्क के बाद आपका वर्ब का फोर्थ मास आएगा और काम आपका जो करेगा डूअर्स होगा वो आपका सब्जेक्ट बन जाएगा, जैसे कि आप समझ सकते हैं। आगे हैं Rahul was insulted at the party, it means Rahul को पार्टी में अपमानित किया गया। अब देखिए was were के बाद अगर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो ये बताता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस के पैसिव वॉइस को, जो कि किसी के द्वारा कोई काम किया गया। इससे इसी प्रकार से he was sent to America, उसे अमेरिका भेजा गया, भेजने वाला कोई और होगा लेकिन भेजा गया, ऐसे कोई काम किया गया इस प्रकार से। जैसे English was spoken in the meeting, meeting में अंग्रेजी बोला गया, मीटिंग में, मीटिंग में अंग्रेजी बोला गया, ऐसे आप समझ सकते हैं। आगे लिखा हुआ है क्या, mango mango was being plucked yesterday. आगे मैंगो लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पर लिखना होगा आ मैंगो, क्योंकि सिंगुलर है तो आपको आर्टिकल यूज करना पड़ेगा। इसी प्रकार से दे were बीइंग इंसल्टेड, इसी प्रकार से vegetables were being sold in the market. अब ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि वो वर के बाद आपका बीइंग लगेगा और बीइंग के बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। अगर इस प्रकार से आता है तो ये बताता है कि कोई काम पास्ट टाइम में किसी के द्वारा किया जा रहा था, कोई काम पास्ट टाइम में किसी के द्वारा किया जा रहा था। इट मीन्स आप कह सकते हैं कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के पैसिव वॉइस का ये सेंटेंस है गाइस, जो कि was were के साथ बीइंग का यूज करते हैं आप। इस पार्ट से बहुत ही इजी वे में आप समझ सकते हैं कि आपका यहाँ पर आता है ये सब्जेक्ट बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्ट के बाद आपका क्या है, यहाँ पर आपका was were है, इसके बाद आपका लग जाएगा being verb third form other word. इस पर से आप समझ सकते हैं गाइस। आगे हम लोग समझते हैं To do का यूज, कि इसका यूज कब और कैसे किया जाता है। बहुत ही इजी वे में आप देखिए do To do में आप सीखेंगे सबसे पहले To do और डज को सीखेंगे। आप समझ यहाँ पर एग्जांपल है कि राहुल does this work, ये जो डज है आपका मेन वर्ब है, राहुल करता है दिस वर्क, यह काम। इस बार से वी डू अ पार्टी, हम लोग पार्टी करते हैं। Rahul does not write a letter, Rahul पत्र नहीं लिखता है। देखिए इस दोनों सेंटेंस में क्या है, आपका डू और does जो है ये आपका एक मेन वर्ब के तरह काम कर रहा है, और इसमें जो does है आपका ये आपका एक हेल्पिंग वर्ब के तरह काम कर रहा है, जिसके हम एस वी कहते हैं। Rahul does not write a letter, Rahul पत्र नहीं लिखता है। इसका यूज आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में काफी जगहों पर आप करते हैं, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एक ऐसा टेंस पार्ट है जो जिसका यूज आप काफी बार करते हैं, अपने डेली रूटीन में काफी करते हैं। इस वजह से we do not know how to speak english, हम लोगों को अंग्रेजी बोलना नहीं आता है। देखिए डू नॉट नो, आप यहाँ पर डू लगा दिए, डू के बाद आपका नॉट आ गया। अगर do does के बाद नॉट आता है तो सीधी सी बात समझिए कि डू और does जो है आपका हेल्पिंग वर्ब है। Do you go to, do you go to run on the ground, क्या तुम मैदान पर दौड़ने जाते हो। देखिए डू आपका एक हेल्पिंग वर्ब की तरह है, जो कि आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस में यूज किया गया है। गाइस डू और does का यूज किया जाता है, आपका पॉजिटिव में यूज आएगा, negative, interrogative, interrogative and negative, W S और डब्ल्यू एस नेगेटिव, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के छह सेंटेंस जो बनते हैं छह प्रकार के, वो छह प्रकार में आपका डू और does use किया जाएगा, कहीं पर मेन वर्ब की तरह और कहीं हेल्पिंग वर्ब की तरह। इसी बात से do they not play cricket, क्या वे लोग क्रिकेट नहीं खेलते हैं। इसी बात से यू डू दिस होमवर्क, तुम यह होमवर्क करते हो। यहाँ पर जो आपका डू है ये आपका एक मेन वर्ब है। इसी बात से does she dance on the stage, क्या वो स्टेज पर डांस करती है। यहाँ पर जो आपका does है ये आपका एक हेल्पिंग वर्ब है क्योंकि सब्जेक्ट के पहले आया हुआ है। इसी बात से why do you go there, तुम क्यों वहाँ जाते हो। डू आपका एक हेल्पिंग वर्ब है, डब्ल्यू एस के बाद आया हुआ है, सब्जेक्ट से पहले आया हुआ है। इस वजह से when does she read english books, वो कब अंग्रेजी किताब पढ़ती है। इस पर से कई से सेंटेंसेस आप इस इजिली बना सकते हैं। Why do you not learn english, तुम क्यों नहीं अंग्रेजी सीखते हो। इस प्रकार से आप do does का यूज कर सकते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंस में गाइस। आगे आपका डिड, और डिड का यूज आप जानते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में क्या आता है। डिड आप यूज कर सकते हैं मेन वर्ब के तरह भी, और डिड आप यूज कर सकते हैं हेल्पिंग वर्ब के तरह भी। ऐसे आगे लिखा हुआ आई डिड दिस वर्क, मैंने यह काम किया। अब ये डिड आपका जो है एक मेन वर्ब के तरह लिखा हुआ है। और इसी प्रकार से और भी सेंटेंस देखते हैं, Rahul did not go there, Rahul वहाँ नहीं गया। अब देखिए यहाँ पर डिड जो है यहाँ पर आपका एक हेल्पिंग वर्ब है, तो समझना होगा कि अगर आपका do does did ये सब के बाद अगर नॉट आ जाता है, आप समझिए do does did जो है ये आपका हेल्पिंग वर्ब है।
We did not talk to Rahul, हम लोगों ने राहुल से बात नहीं किया। इसी प्रकार से Suman did not watch movies, Suman ने मूवी नहीं देखा। Did not आ गया आपका निगेटिव सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट के। Did you take breakfast, क्या तुमने नाश्ता किया। इसी प्रकार से did you get ready, क्या तुम तैयार हो गए। इसी प्रकार से did did he help you, क्या उसने तुम्हारा मदद किया। Did you not speak English, क्या तुमने अंग्रेजी नहीं बोला। Did he not wash clothes, क्या उसने कपड़ा नहीं धोया। Did she not cook food, क्या उसने खाना नहीं बनाई। इसी प्रकार से why did you meet him, तुम क्यों उससे मिला। इसी प्रकार से why did she not eat food, उसने क्यों नहीं खाना खाया या फिर खाई आप बोल सकते हैं। बहुत ही इजी प्रकार से इजी वे में आप सेंटेंस को बना सकते हैं। पास्ट इंडेफिनिट के छह प्रकार के सेंटेंस में आपको यूज किया जाएगा, जिसमें positive, negative, interrogative, interrogative negative, W S और डब्ल्यू एस नेगेटिव। इस प्रकार से सेंटेंस को आप बना सकते हैं। कहीं पर आपका डीड आपका एक मेन वर्ब होगा और कहीं पर आपका हेल्पिंग वर्ब भी होगा, मतलब कि आप डीड को हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। आगे आपके पास To Have और To Have में सबसे पहले जानेंगे आपका Has और Have कैसे यूज किया जाता है। बहुत ही इजी वे में होगा। देखिए I have a car, मुझसे एक कार है। इस बार से सी मुझे एक कार है या फिर मेरे पास एक कार है, बात सिमिलर है। शी Has टू बुक्स, उसके पास दो किताबें हैं। We do we have not enough money, हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं है। इसका मतलब ये है कि जितना मुझे नीड है उतना नहीं है। इसी प्रकार से आप बोल सकते हैं और भी सेंटेंसेस, लेकिन इसको समझते हैं। अगर आपका Has और Have के बाद अगर कोई आपका नाउन या प्रोनाउन आ जाता है तो वो बताता है कि आपके पास कोई चीज है। इट मीन्स जिस चीजों की बात की जाती है उस पर आपका स्वामित्व है। इट मीन्स आपका उस चीजों पर अधिकार है। जैसे मैंने कहा I have a pen, मेरे पास एक कलम है, तो कलम पर मेरे मेरा क्या है, अधिकार है। इस पर से आप समझ सकते हैं Has और Have के बाद अगर आपका कोई नाउन आता है तो सीधी सी बात समझिएगा वो आपका हो जाएगा, उस चीजों पर आपका अधिकार है। I have written a letter, मैंने एक पत्र लिखा है। Rahul has gone to market, Rahul बाजार गया है। You have talked to him, तुम उससे बात कर चुके हो। ये जो तीन सेंटेंसेस है गाइस, आपका Has और Have के बाद, आपका Have और Has के बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है। और ये तीनों सेंटेंसेस में क्या है, आपका Have और Has के बाद आपका कोई ऑब्जेक्ट आया हुआ है। ये बताता है कि आपका कोई अधिकार बताएगा, कुछ चीजों पर आपका अधिकार है। इट मीन्स पोजीशन बताएगा और ये बताएगा कि कोई काम कर चुका है। इस पर से एक्शन को बताएगा कि वो काम कंप्लीट हो चुका है। It means present perfect tense समझ से। इस पर से Aman has been learning English since 2020. It means अमन 2020 से अंग्रेजी सीख रहा है। इसी प्रकार से I have been working here for two years, you have been driving a car for 30 minutes. अब समझिएगा ये तीनों जो सेंटेंसेस हैं आपका Has और Have के बाद आपका बिन लगा है और बिन के बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ है। ये बताता है प्रेजेंट परफेक्ट के कंटिन्यूअस टेंस को बताता है, सो कि बहुत ही इजी वे में आप समझ सकते हैं। इसी बात से है कि they have been caught by police, उन लोगों को पुलिस के द्वारा पकड़ा गया है। Mangoes have been plucked, the street has been decorated. अब समझिए ये तीनों जो सेंटेंसेस हैं ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस है, जो कि आपका Has और Have के बाद बिन और बिन के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है। देखिए बिन तो आपका यहाँ पे भी लगा हुआ है, लेकिन बिन के बाद यहाँ पर वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ है और यहाँ पर बिन के बाद जो है आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है। तो अंतर यह है कि आपका प्रेजेंट परफेक्ट का कंटिन्यूअस टेंस है और ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस है। डिफरेंस इतना है, Hindi भी लिखा गया है, इससे आप इजली समझ सकते हैं। गाइस आगे हम लोग समझते हैं To Have मीन्स Had, जिसका आप पास्ट में यूज करते हैं, इसका यूज कैसे करते हैं, अलग अलग तरीकों से समझते हैं विद एग्जांपल्स। जैसे कि I Had many friends, मेरे पास कई सारे दोस्त थे। You Had a lot of money, तुम्हारे पास बहुत सारे पैसे थे। She Had many books, उसके पास कई सारी किताबें थी। अब समझिएगा यहाँ पर ऑप्शन ये तीनों जो सेंटेंसेस हैं आपका पास्ट में पोजीशन बता रहा है कि कोई चीज आपके पास था, मतलब कि उस जगह पर आपका अधिकार था। इस पर से बताता है Had के बाद आपका ऑब्जेक्ट आ जाता है। इसी प्रकार से I Had bought a phone, Priya Had sung a song, we Had done a party. ये तीनों जो सेंटेंस हैं ये बता रहा है कि आपका पास्ट में कोई काम कर चुका था, it means कोई सब्जेक्ट काम कर चुका था, जैसे मैं फोन खरीद चुका था तो पास्ट में हो चुका था। ये आपका बताता है पास्ट परफेक्ट टेंस, तो कि आपका Had के बाद आपका आता है वर्ब का थर्ड फॉर्म। जैसे कि आप समझ सकते हैं कि बाय का थर्ड फॉर्म बॉट हो गया, सिंग का थर्ड फॉर्म संग हो गया, Do का थर्ड फॉर्म डन हो गया। इसी प्रकार से कई से सेंटेंसेस आप बनाइए। एग्जाम्पल देखिए बहुत ही इजी वे में आपका लिखा गया है। आगे आपका पास Priya Had been preparing for the exams for 2 years, Priya 2 सालों से परीक्षा की तैयारी कर रही थी। They Had been playing cricket since 2010, वे लोग 2010 से क्रिकेट खेल रहे थे। We Had been talking each other for 3 years, means हम लोग 3 सालों से एक दूसरे से बात कर रहे थे। Rahul Had been sent to Delhi, Rahul को दिल्ली भेजा गया था। The road Had been built, सड़क बनाया गया था। A letter Had been written, पत्र लिखा गया था। अब समझिएगा कि सेंटेंस में डिफरेंस क्या है। गाइस आपका Had been के बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म, Had been के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म और Had been के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ये तीनों जो सेंटेंसेस हैं गाइस आपका ये कहलाता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, जिसमें कि आपका सिंस और फॉर का भी यूज किया जाता है आप टाइम बताने के लिए।
बहुत इजी वे में आप समझ सकते हैं इसका Hindi मीनिंग भी। आप समझ सकते हैं कि कोई काम पास्ट टाइम में किसी टाइम से शुरू हुआ और किसी टाइम तक चला। अब कब तक चला आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि 2010 से तो स्टार्ट हुआ, लेकिन कब तक चला पता नहीं, लेकिन पास्ट में वो काम कंप्लीट हो गया। इसी बार से आपका दूसरा है कि Had been के साथ आपका सो लिखा हुआ है क्या, वर्ब का थर्ड फॉर्म, जैसे कि आपका सेंड का थर्ड फॉर्म सेंट, बिल्ड का थर्ड फॉर्म बिल्ड और राइट का थर्ड फॉर्म रिटन। ये बताता है आपका पास्ट के परफेक्ट टेंस के पैसिव वॉइस कहलाता है, मतलब कि पास्ट परफेक्ट पैसिव वॉइस। ऐसे आप समझ सकते हैं कि कोई काम किसी के द्वारा किया गया था, किसी के द्वारा कोई काम किया गया था। जैसे राहुल को दिल्ली भेजा गया था, अब कौन भेजा पता नहीं, सड़क बनाया गया था, कौन बनाया पता नहीं, पत्र लिखा गया था, पत्र कौन लिखा पता नहीं, कोई काम किसी के द्वारा किया गया था, इसे बताने के लिए आप Had का यूज कर सकते हैं, Had been के साथ वर्ब का third form. Guys thanks for watching, आज की वीडियो में इतना ही। That's all for today.